उत्प्रेरक ऐसे पदार्थ होते हैं जो किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बदल देते हैं। जैसे हमें अफीम कोठी से बारादेवी जाना है, अफीम कोठी से बारादेवी जाना है, यदि हम पैदल जाते हैं तो काफ़ी समय लग, लगता है। यदि हम ऑटो पकड़ लें तो मेरा ही समय बहुत ही जल्दी हम पहुंच जाएंगे। इसका ये मतलब हुआ कि जो ऑटो है हमारे लिए Catalysis का काम किया है, वैसे ही कोई अभिक्रिया अगर हम कराते हैं तो वो जल्दी से हो जाए। अगर उसमें नहीं डालेंगे तो समय लगेगा, बहुत स्लो होगा। अगर उसको हम डाल देंगे तो बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। जैसे देखते हैं बच्चों, उत्प्रेरक। उत्प्रेरक सबसे पहले बच्चों इसकी परिभाषा लिखेंगे। इसकी परिभाषा आपके स्क्रीन पर ये रहा, आप इसको वीडियो को रोककर नोट कर सकते हैं। हम आप उदाहरण बताने जा रहे हैं। उदाहरण देखिए बच्चों, उदाहरण पोटेशियम क्लोरेट। क्या बच्चों? Potassium chlorate, potassium chlorate. बच्चों ये क्या बनेगा? ये बनेगा KCl प्लस और ऑक्सीजन। बैलेंस कैसे होगा? यहाँ तीन है, यहाँ दो है, तो एक काम करेंगे, दो तिहाई छः और तीन दूनी छः। देखो बच्चों, इसका कॉफिशिएंट का इधर गुणा कर दिया करो, इसका कॉफिशिएंट का सामने गुणा कर दिया करो। इससे क्या होगा? दो तिहाई छः, तीन दूनी छः। अब क्या करेंगे, दो के सी एल, दो यहाँ लगा देंगे पोटेशियम क्लोराइड। इसका नाम क्या दोस्तों? पोटेशियम क्लोराइड। हमने आपको आई बटन में बताया हुआ है, आप देख सकते हैं जाकर इस बेसिक फार्मूले के बारे में, इनके नाम के बारे में। आइए इसमें हम M N O two manganese dioxide मिलाते हैं। मैंगनीज डाइऑक्साइड क्या करता है? यह एक उत्प्रेरक है बेटा। क्या है? उत्प्रेरक। क्या दोस्तों? उत्प्रेरक। उत्प्रेरक क्या होते हैं? उत्प्रेरक क्या होते हैं? वे पदार्थ जो किसी भी रासायनिक क्रिया के वेग को बदल दे, बदलना मतलब परिवर्तन कर दे, परिवर्तन मतलब या तो घटा दे या तो बढ़ा दे, उन्हें हम उत्प्रेरक कहते हैं। जैसे इस अभिक्रिया में उत्प्रेरक का काम कौन कर रहा है बेटा? M N O two, M N O two. तो यह उत्प्रेरक हो गया। बच्चों उत्प्रेरक के कई प्रकार होते हैं, आइए देखते हैं उत्प्रेरक। उत्प्रेरक भौतिक अवस्था के आधार पर भी दो प्रकार के होते हैं और क्रियाविधि के आधार पर भी चार प्रकार के होते हैं। बच्चों भौतिक अवस्था के आधार पर उत्प्रेरक के बारे में आइए जानते हैं। जैसे भौतिक अवस्था के आधार पर, पर उत्प्रेरक के प्रकार, उत्प्रेरक के प्रकार। बच्चों आगे आप देख सकते हैं, आप इसकी परिभाषा ये देखते हैं, आपको स्क्रीन पर मिल जाएगी, आप वीडियो को रोक कर इसकी परिभाषा नोट कर सकते हैं। आइए हम एक बार बोल दें, उत्प्रेरक दो, उत्प्रेरक भौतिक अवस्था के आधार पर उत्प्रेरक दो प्रकार के होता है। पहला समांगी उत्प्रेरक बच्चों, कौन सा? समांगी उत्प्रेरक।
जो आप स्क्रीन पर देख के वीडियो को रोक कर नोट कर सकते हैं परिभाषा, बाकी हम आपको समझाएंगे ऐसे ही। दूसरा विषमांगी उत्प्रेरक, विषमांगी उत्प्रेरक। दोस्तों समांगी उत्प्रेरक क्या है, पहले आप इनकी परिभाषा देखिए। हम बोल रहे हैं जब अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाएं समान होती है। दोस्तों जब अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाएं समान होती है तो उन्हें हम समांगी उत्प्रेरक कहते हैं। समझ गए दोस्तों, जब अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाएं प्रवस्थाएं, जैसे देखिए दोस्तों आपके स्क्रीन पर एक हम उदाहरण पेश करने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा इसको। जैसे उदाहरण, इसका उदाहरण बता रहे दोस्तों, क्या इसका उदाहरण देखिए, two S O two, two बाद में लगाएंगे बैलेंस करते समय। सल्फर डाइऑक्साइड की क्रिया हम ऑक्सीजन से कराएंगे दोस्तों, किससे कराएंगे? ऑक्सीजन से। लेकिन यहाँ पर उत्प्रेरक का काम एनओ करता है, क्या? नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड। मोनो क्यों लगाते हैं दोस्तों, आपको बता दें हम, जब कार्बन एक हो जैसे सी ओ, ठीक बेटा, NO carbon monoxide, nitrogen monoxide, मान लो दो हो जाए ऐसे, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, समझ गए दोस्तों। अगर तीन हो जाता है ऐसे ही, जैसे पी सी एल थ्री तो phosphorus trichloride, P C L two phosphorus dichloride, समझ गए दोस्तों। नंबर के लिए हम आपको बता दें, जब एक लगा होता तो मोनो, दो लगा होता तो डाई, तीन होता ट्राई, चार होता टेट्रा, पाँच होता पेंटा। जैसे दोस्तों पी सी एल फाइव है फास्फोरस पेंटाक्लोराइड। ऐसे ही आइए देखते हैं हम, देखिए बेटा ये गैस अवस्था में होती है, ये भी गैस अवस्था में, ये भी गैस अवस्था में, एस ओ थ्री सल्फर ट्राईऑक्साइड। देखिए जब अभिकारक, बच्चों इसको हम अभिकारक बोलते हैं, क्या बोलते हैं दोस्तों? अभिकारक। जब अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाएं क्या हों, समान हों, जैसे ये गैस, ये भी गैस समान है भाई, गैस है, गैस है जी, मतलब गैस, गैस। जब सब कुछ गैस है, उत्प्रेरक भी गैस अवस्था में है और अभिकारक भी गैस अवस्था में है, तो उसे हम समांगी उत्प्रेरक कहेंगे बच्चों। समझ गए दोस्तों। चलिए अब स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, परिभाषा आपको दिख रहा होगा, वीडियो को रोक कर नोट कर लें। और दूसरा ये उदाहरण भी नोट कर लें। एक और हम उदाहरण आपको बताने जा रहे हैं इसी का, जैसे समांगी उत्प्रेरक का भी बताने जा रहे हैं, ठीक बच्चों। जैसे देखिए दूसरा उदाहरण, मेरे पास उदाहरण नंबर ये एक था, दूसरा देखिए, जैसे एसिटिक अम्ल या एसिटिक अम्ल ना लेकर अगर हम एथिल एसीटेट ले लें, क्या ले लें बच्चों? एथिल एसीटेट। दोस्तों इसका नाम है एथिल, इसका नाम क्या है? एथिल, इसका नाम एसीटेट। पहले लिखेंगे एथिल, एथिल एसीटेट। दोस्तों इसमें हम मिला दिया एच ओ एच, बोले तो जल। दोस्तों ये लिक्विड अवस्था में पाया जाता है, ये भी लिक्विड अवस्था में पाया जाता है। दोस्तों दोनों लिक्विड अवस्था में पाए जाते हैं। अब हम इसमें मिलाने जा रहे हैं सल्फ्यूरिक, सल्फ्यूरिक अम्ल। दोस्तों आपको बता दें सल्फ्यूरिक अम्ल भी लिक्विड अवस्था में होता है, ए भी लिक्विड, ए भी लिक्विड और ए भी लिक्विड, वल जल, जल भी लिक्विड में होता है, सल्फ्यूरिक एसिड भी लिक्विड, लिक्विड में होता है। अब इसके बाद जो बनेगा उसको आज देखते हैं। ये क्या दोस्तों, सी टू एच फाइव और इसका O H, ethyl alcohol, ethyl alcohol. दोस्तों हम आपको एक बात और बता दें, ये एथिल अल्कोहल बन गया है। अब जो बचा है एक एच बचा और ये बचा है C H three C O O, C H three C O O और यहाँ से एच बनेगा, ये है एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। इसे एक और नाम से भी जानते हैं दोस्तों, एथनोइक अम्ल, इथेनोइक अम्ल। दोस्तों हम आपको बताएं, ये दो उदाहरण में आपको दिया, दोनों क्या समांगी उत्प्रेरक का। देखिए ए भी गैस, ए भी गैस, ए भी गैस। जब अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाएं समान होती हैं तो उन्हें समांगी उत्प्रेरक कहते हैं। ठीक दोस्तों, आइए विषमांगी उत्प्रेरक के बारे में जानते हैं। उदाहरण नोट कर लीजिए। विषमांगी उत्प्रेरक क्या हो दोस्तों, आइए उसके बारे में जानते हैं। जब अभिकारक, जब अभिकारक और उत्प्रेरक दोनों की अवस्थाएं असमान हों, जैसे अभिकारक गैस में हो, उत्प्रेरक ठोस लिक्विड में हो, सेम ना हो, तो उन्हें हम क्या कहेंगे, विषमांगी उत्प्रेरक। जैसे आइए आपके स्क्रीन पर दिखाते हैं हम एक विषमांगी उत्प्रेरक के बारे में। दोस्तों इसके बारे में बताने जा रहे हैं, इसका तो कंप्लीट हो गया। विषमांगी उत्प्रेरक का कोई भी एक उदाहरण लेते हैं, जैसे हम ले लेते हैं अभी जो लिया था सल्फर डाइऑक्साइड लिया था दोस्तों इसमें, ठीक। इसकी क्रिया हम ऑक्सीजन के साथ कराएंगे, ये भी गैस होता है, ऑक्सीजन भी गैस होता है, सल्फर डाइऑक्साइड भी गैस होता है, लेकिन इस बार हम इसमें मिलाएंगे पीटी, प्लेटिनम, जो Solid State में होता है। किसमें होता है बच्चों, Solid State में। इस कंडीशन में ये बनेगा एस ओ थ्री। बैलेंस करने के लिए दो यहाँ लगा देंगे, दो यहाँ लगा देंगे, दो यहाँ लगा देंगे। हम पहले रिएक्शन बैलेंस नहीं किया था, कर लेना बैलेंस। ठीक दोस्तों, अभी रिएक्शन हम पार्ट पढ़ाएंगे तो आप बैलेंस पे ज़्यादा ध्यान देंगे, यहाँ केवल हम अभिकारक और उत्प्रेरक के बारे में जानकारी दे रहे हैं। ठीक दोस्तों, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो दूनी चार और दो छः, दो तिहाई छः, बैलेंस है सब कुछ। यहाँ बैलेंस हम नहीं देख रहे हैं, यहाँ हम देख रहे हैं क्या, अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाओं के बारे में जानकारी रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर जो पीटी है वो क्या है, विषमांगी उत्प्रेरक। क्यों? क्योंकि भाई ये गैस है और ये ठोस अवस्था में पाया जाता है, Solid State में पाया जाता है, इस वजह से ये विषमांगी उत्प्रेरक कहलाएगा। इसका परिभाषा कैसे लिखेंगे दोस्तों, जब अभिकारक जब अभिकारक, दोस्तों इसको हम क्या बोलते हैं, अभिकारक बोलते हैं, अभिकारक इंग्लिश में बोले तो रिएक्टेंट, रिएक्टेंस, ये रिएक्टेंट्स बोल सकते हैं। दोस्तों हम आपको बता दें यहाँ सल्फर ट्राईऑक्साइड बना, पीटी क्या है, Solid State में ये गैस, इस वजह से ये विषमांगी उत्प्रेरक कहलाएगा। दोस्तों इसका पहला उदाहरण आपको समझ में आ गया। आइए विषमांगी उत्प्रेरक का उदाहरण नंबर दो दिखाते हैं। उदाहरण नंबर दो, उदाहरण नंबर दो में उठाते हैं जैसे ये रिएक्शन। दोस्तों कौन सा, पोटेशियम क्लोरेट उठा, उठा लिया, पोटेशियम क्लोरेट, पूरी रिएक्शन ये नोट कर लीजिए आप, two K C L plus three O two. क्या बच्चों ये रिएक्शन हमने उठा लिया। अब देखिए बच्चों यहाँ पर ये ठोस अवस्था में पाया जाता है, ये गैस अवस्था में पाया जाता है, मैग्नीज डाइऑक्साइड गैस अवस्था में पाया जाता है। ठीक बच्चों, अगर ये सॉलिड में पाया जा रहा है, ये गैस में पाया जा रहा है, तो इनकी अवस्थाएं क्या हैं, अलग अलग हैं। तो यह क्या विषमांगी उत्प्रेरक कहलाएगा भाई, अलग अलग हैं, अवस्थाएं इनकी अलग है। ये गैस, ये सॉलिड में है और ये गैस में है, मतलब ये ठोस अवस्था में, ये गैस अवस्था में, इस वजह से ये विषमांगी उत्प्रेरक है। दोस्तों समांगी और विषमांगी उत्प्रेरक आपको समझ में आ गया। जब अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाएं समान होती है तो समांगी उत्प्रेरक कहलाता है, जब अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्थाएं असमान होती हैं या अलग-अलग होती हैं तो उन्हें हम विषमांगी उत्प्रेरक कहते हैं। दोस्तों हमने आपको परिभाषा बता दिया है, आप नोट भी कर सकते हैं स्क्रीन पर देखकर रोक के वीडियो। आइए अब हम कुछ नए पे समांगी के आधार पर पढ़ चुके हैं, अब आइए क्रियाविधि के आधार पर उत्प्रेरक के प्रकार पढ़ते हैं। क्रिया विधि के आधार पर उत्प्रेरक के प्रकार। दोस्तों क्रियाविधि के आधार पर उत्प्रेरक के प्रकार आइए पढ़ते हैं। बेटा क्रियाविधि के आधार पर उत्प्रेरक चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं तो आप परिभाषा में लिखेंगे, आपके स्क्रीन बोर्ड पर लिखा हुआ है। क्रियाविधि के आधार पर उत्प्रेरक चार प्रकार के होते हैं। पहला धनात्मक उत्प्रेरक, दूसरा ऋणात्मक उत्प्रेरक, तीसरा स्वतः उत्प्रेरक, चौथा प्रेरित उत्प्रेरक। दोस्तों ये क्रियाविधि के आधार पर उत्प्रेरक के चार भागों में बांटा गया है। हम इन चारों भागों के बारे में पढ़ेंगे। आइए देखते हैं। पहला है धनात्मक उत्प्रेरक। दोस्तों हम आपको बात बता दें, सन 2021 में कोरोना की वजह से थोड़ा सा कोर्स कम हुआ है तो धनात्मक हट चुका है, लेकिन फिर भी हम आपको जानकारी दे रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं, तो आप एक बार देख लीजिएगा, लेकिन उसको तैयार मत कीजिएगा। लेकिन सन 2022 वाले बच्चे जो सन 2022 में एग्जाम देंगे उनको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि तब तो कम नहीं होगा कोर्स। दोस्तों धनात्मक उत्प्रेरक क्या होता है दोस्तों, आइए देखते हैं। इसकी परिभाषा आप देख सकते हैं स्क्रीन पर।
जब यह वह पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ा दे, क्या बच्चों, वेग को बढ़ा दे, वो धनात्मक उत्प्रेरक कहलाता है। उदाहरण देखिए दोस्तों, हम आपको एक धनात्मक उत्प्रेरक की एक उदाहरण दिखा रहे हैं। जैसे C H three C O O C two H five, इसकी क्रिया हम एच ओ एस के साथ कराना चाहते हैं, यहाँ पर H two S O four मिला दिया। बच्चों यहाँ पर इसकी स्टेट नहीं देखेंगे। अब ये क्या करता है, इसके दर को बढ़ाता है। अब ये नहीं मिलाएंगे, मान लो ये अब क्रिया कंप्लीट हो रही है ढाई घंटे, तीन घंटे, दस घंटे, दस घंटे मान लो कंप्लीट हो रही है, हमने इसको मिला दिया, एक घंटे में कंप्लीट हो जा रही है, तो क्या किया, इसके दर को बढ़ा दिया ना इसने। तो क्या होगा दोस्तों, इसका नाम आपको बताया एथिल एसीटेट, अभी हम उदाहरण बता चुके हैं पहले, एथिल एसीटेट, एसीटेट चल वाटर बोले तो। दोस्तों अब आपको बता दें क्या बनेगा, C two H five O H, C two H five O H. दोस्तों इसका नाम क्या है, एथिल एल्कोहल, एथिल एल्कोहल। दोस्तों इसके बाद बचा क्या, C H three C O O, C H three C O O और क्या बचा दोस्तों, एच। इसका नाम है एसिटिक अम्ल। इसका एक और नाम भी बताया था हमने, एसिटिक अम्ल, एथेनोइक अम्ल भी इसका नाम बताया था। तो दोस्तों यहाँ पर जो एच टू एस ओ फोर ये क्या है, ये धनात्मक उत्प्रेरक है। क्या दोस्तों, धनात्मक उत्प्रेरक। समझ में आ गया दोस्तों, समझ गए एथिल। तो वह पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देता है वह धनात्मक उत्प्रेरक कहलाता है। ऐसे ही दूसरा हमारा है ऋणात्मक उत्प्रेरक। दोस्तों क्या, ऋणात्मक उत्प्रेरक, ऋणात्मक उत्प्रेरक। दोस्तों इसके बारे में हम आपको बता दें, ऋणात्मक उत्प्रेरक के बारे में कैसे लिखेंगे, बहुत ही आसान, इस डिफिनेशन की अपोजिट है। जैसे यहाँ पर वेग को बढ़ाता था तो इसमें वेग को घटाएगा, क्या करेगा, घटाएगा। तो आप क्या लिखेंगे इसकी परिभाषा, वह पदार्थ, वह पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को घटा देता है, बोले तो कम कर देता है, तो उन्हें हम क्या कहते हैं दोस्तों, ऋणात्मक उत्प्रेरक। समझ गए होंगे अब आप। चलिए इसकी परिभाषा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आइए इसका एक उदाहरण बताते हैं। इसमें दोस्तों हम एक उदाहरण देखते हैं कोई सिंपल सा, जैसे क्लोरोफॉर्म। बेटा क्लोरोफॉर्म क्या होता है, C L C S C L three chloroform है ये, क्लोरोफॉर्म। आपको बता दें इसका एक और नाम है ट्राई, तीन के लिए ट्राई क्लोरो मीथेन। मीथेन क्यों पढ़ेंगे दोस्तों? क्योंकि इसका एक कार्बन है, वन बोले। ये कार्बन बेटा सी एल है, ये क्लोरीन है, ये कार्बन नहीं है, ये केवल सिंगल कार्बन है। तो दोस्तों इसमें हम ऑक्सीजन मिला, ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया करके फास्जीन गैस बनाता है। क्या बनाता है दोस्तों? फास्जीन गैस, जो बहुत जहरीली गैस होती है दोस्तों। तो दोस्तों फास्जीन गैस का फॉर्मूला था सी ओ सी एल टू और एच सी एल फॉर्म करेगी। देखिए दोस्तों यहाँ तीन सी एल है, दो और एक तीन सी एल है। ऑक्सीजन कितने दोस्तों? दो है, एक यहाँ पर है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ दो लगा देंगे और यहाँ दो लगा देंगे दोस्तों, और यहाँ भी दो लगा देंगे। आइए देखते हैं रिएक्शन बैलेंस है, दो कार्बन, दो कार्बन, दो ओ, दो ओ और तीन दूनी छः सी एल, तो दो दूनी चार दो छः, ऑक्सीजन भी दो है, सब बराबर है दोस्तों। ये क्या है? फास्जीन गैस है। फास्जीन गैस बहुत ही जहरीली गैस है दोस्तों। इसकी कहानी अभी हम बताएंगे थोड़ी देर पहले दोस्तों। इसका, इसको कार्बोनिल क्लोराइड भी पढ़ते हैं, कार्बोनिल क्लोराइड, कार्बोनिल क्लोराइड भी पढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों हम बता दें जो कैटेलिसिस, जो उत्प्रेरक यहाँ पर है C two H five O H, यह क्या है दोस्तों? ये ऋणात्मक उत्प्रेरक है। दोस्तों हम आपको एक बात बता दें, ऋणात्मक उत्प्रेरक क्या होता है? वह पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को घटा देता है वो ऋणात्मक उत्प्रेरक कहलाता है। जो फास्जीन क्लोरोफॉर्म है ये ऑक्सीजन और प्रकाश पाते ही फास्जीन गैस बनाता है, बहुत जहरीली गैस होती है, इसी वजह से इसको रंगीन बोतल में रखा जाता है। और एथिल अल्कोहल क्या है, उस बोतल के ऊपर, ढक्कन के ऊपर एथिल अल्कोहल की कुछ बूंदें डालते हैं ताकि उस पर एक लेयर बन जाए और ऑक्सीजन उससे रिएक्ट ना कर पाए। जब ऑक्सीजन उससे रिएक्ट नहीं कर पाएगा तो फास्जीन गैस नहीं बना पाएगा, लेकिन इसकी अभिक्रिया को बहुत ही स्लो कर देगा। एक ना एक समय आएगा तो लेयर हमेशा रहेगा नहीं, धीरे धीरे ऑक्सीडेशन होगा और धीरे धीरे लेयर खत्म होगी। जब लेयर खत्म हो जाएगी तो फिर ये रिएक्ट करके फास्जीन गैस बना लेगा, बना लेगा ना, लेकिन जब तक लेयर नहीं खत्म होगी तब तक तो रिएक्शन रुक जाएगी ना। उस कंडीशन में ही क्या ऋणात्मक उत्प्रेरक कहलाती है। दोस्तों इसकी स्क्रीन पर देख सकते हैं, परिभाषा नोट कर लें। आइए दोस्तों कुछ और आगे पढ़ते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो समझ में आए तो कमेंट जरूर करिएगा और बताइएगा कैसे लगी। और अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, सर हमें इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, तो हम आपको उसकी वीडियो बना के दे देंगे यूट्यूब चैनल पर। आइए दोस्तों तीसरी बात स्वतः उत्प्रेरक के बारे में जानते हैं। स्व उत्प्रेरक, दोस्तों स्व उत्प्रेरक क्या होता है? ऐसी अपक्रिया जिसे जो खुद अपने आप में एक उत्प्रेरक का काम करती है, जिसे किसी उत्प्रेरक की जरूरत नहीं है, वो क्या कहलाती है? स्वतः उत्प्रेरक। समझ गए दोस्तों? आइए एक अभिक्रिया लिखते हैं। इसकी परिभाषा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, C H three C O O C two H five, इसमें हमने जल मिला दिया, जल बोले तो एच ओ एच। अब इसमें कुछ नहीं मिलाएंगे हम, कोई उत्प्रेरक, क्योंकि ये अभिक्रिया खुद एक उत्प्रेरक का काम कर रही है। ठीक बेटा, तो क्या बनेगा? एथिल अल्कोहल और एसिटिक अम्ल। दोस्तों अब यहाँ पर नाम लिखाना जरूरी है, अभी हमने नाम बताया है, इसका नाम क्या है? एथिल एसीटेट, जल, एथिल अल्कोहल, एसिटिक अम्ल। दोस्तों यहाँ पर कोई उत्प्रेरक नहीं है, क्योंकि यह अभिक्रिया स्वयं अपने आप में एक उत्प्रेरक का काम कर रही है, इसलिए इसमें उत्प्रेरक नहीं है। तो जितने अभिक्रिया में कोई Catalysis, कोई उत्प्रेरक नहीं मिलाया जाता, वो अपने आप में एक स्वतः उत्प्रेरक का काम करती है। इसकी डिफिनेशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों। आइए नेक्स्ट हेडिंग चौथी क्या है दोस्तों? प्रेरित उत्प्रेरक। प्रेरित उत्प्रेरक। दोस्तों प्रेरित उत्प्रेरक क्या होती है, इसकी परिभाषा आप देख लीजिए। वह पदार्थ, वह अभिक्रिया जो किसी अन्य अभिक्रिया के लिए उत्प्रेरक का काम करे, वह अभिक्रिया जो किसी अभिक्रिया के लिए उत्प्रेरक का काम करे उसे हम प्रेरित उत्प्रेरक कहते हैं। जैसे जब किसी रासायनिक अभिक्रिया, जब एक रासायनिक अभिक्रिया दूसरी रासायनिक अभिक्रिया के लिए उत्प्रेरक का काम करती है तो उसे हम प्रेरित उत्प्रेरक कहते हैं। यह घटना प्रेरण उत्प्रेरण कहलाती है। ठीक है तो बच्चों आइए इसकी उदाहरण समझते हैं। परिभाषा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक अभिक्रिया सोडियम, क्या दोस्तों सोडियम सल्फाइट है। जैसे मेरे पास सोडियम सल्फाइट है, क्या दोस्तों सोडियम सल्फाइट, इसने ऑक्सीजन से क्रिया किया, ऑक्सीजन से रिएक्ट करके सोडियम सल्फेट बना लिया। सोडियम सल्फेट क्या बना लिया दोस्तों? सोडियम सल्फेट। इसको बैलेंस करना है, तीन दो पाँच चार, डिसबैलेंस है इस वजह से यहाँ दो लगाएंगे, दो दूनी दो दूनी चार, दो दूनी चार, चार नाइट्रोजन, अ, सोडियम इधर भी है, चार सोडियम इधर भी है, तो चार सोडियम है, एस दो है, यहाँ भी एस दो है, दो तिहाई छः ऑक्सीजन, दो चौको आठ, भाई दो तिहाई छः और दो आठ ऑक्सीजन इधर भी है, आठ ऑक्सीजन इधर भी है। दोस्तों हम आपको बता दें इसका नाम क्या है? सोडियम सल्फाइड, सोडियम सल्फाइड, इसका नाम क्या है? Sodium sulphate, sodium sulphate. दोस्तों और हम आपको बता दें यह अभिक्रिया कंप्लीट हो गई। एक अन्य अभिक्रिया अगर हम बताएं, जैसे सोडियम आर्सेनेट, सोडियम आर्सेनाइट इसका नाम है, क्या दोस्तों? सोडियम आर्सेनाइट। अब ये सोडियम आर्सेनाइट जब रिएक्शन कर रही है तो नो रिएक्शन दे रही है, नो रिएक्शन।
दोस्तों हम आपको बता दें, यहाँ पर सोडियम आर्सेनाइट ऑक्सीजन से क्रिया कर ही नहीं पा रही है। अब क्या करेंगे, यदि इन दोनों अपक्रियाओं को मिला लें, क्या करें, मिला रहे, तो क्या होगा, ये भी कंप्लीट हो जाएगी और ये भी कंप्लीट हो जाएगी। इस अवस्था में ये वाली अपक्रिया इस अपक्रिया के लिए उत्प्रेरक का काम कर रही है। दोस्तों आइए देखते मिला के इनको। देखिए जब इन दोनों अपक्रियाओं को हम मिला दें एक साथ, टू, दोस्तों यहाँ भी दो लगा देना बैलेंस करने के लिए, two N A two S O three plus two N A three A S O three, दो ए, दो ऑक्सीजन इधर दो इधर, तो टू ओ टू, एक और एक दो। ठीक दोस्तों, अब बनेगा क्या, यहाँ पर क्या बना, two N A two S O four. दोस्तों यहाँ एन ए टू था तो यहाँ दो बना, यहाँ तीन है तो यहाँ भी तीन बनना चाहिए, तो two N A three A S O four बनेगा। दोस्तों यहाँ तीन था, चार हो गया, यहाँ भी तीन है तो यहाँ भी बनेगा चार हो जाएगा। तो जब दोनों को हम मिला देते हैं, जब दोनों को हम मिला देते हैं तो अपक्रिया कंप्लीट हो जाती है। इसका नाम है सोडियम आर्से, सोडियम आर्सेनेट। क्या है दोस्तों, सोडियम आर्सेनेट। आपको बता दें ये सोडियम सल्फाइट है, सोडियम आर्सेनाइट है, oxygen, sodium sulphate, sodium arsenate. दोस्तों जब प्रेरक के बारे में आप समझ गए होंगे, इसकी परिभाषा आप देख लीजिए, आराम से वीडियो को रोककर कॉपी पेन लेकर आराम से इसको हाई क्वालिटी में करके नोट कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, उदाहरण में आपको समझा दिया। आइए कुछ और जानते हैं। दोस्तों कुछ ऐसे भी पदार्थ होते हैं, कुछ ऐसे भी पदार्थ होते हैं जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को भी बढ़ाते हैं और, और उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को घटाते भी हैं। जैसे, जैसे उत्प्रेरक वर्धक। ठीक दोस्तों, दोस्तों उत्प्रेरक वर्धक क्या होता है? वह पदार्थ, वह पदार्थ जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ा देते हैं, वह पदार्थ जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ा देते हैं उन्हें हम उत्प्रेरक वर्धक कहते हैं। समझ गए? जैसे कोई उत्प्रेरक अपना काम तो कर रहा है, लेकिन कुछ ऐसा मिला दो कि वो अपना काम और अच्छी तरह से करे और ही तेज करे। समझ गए दोस्तों? आइए, जैसे हमने अमोनिया बनाया। क्या बनाया दोस्तों? अमोनिया। आपको पता है नाइट्रोजन हाइड्रोजन से मिलकर अमोनिया बनता है, एन एच थ्री। तो यहाँ दो लगाएंगे, दो तिहाई छः, तीन दूनी छः, दो एन इधर है, दो एन इधर है। इसका नाम नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन, अमोनिया। दोस्तों हमने इसमें मिला दिया था जैसे एफ ई। एफ ई क्या है? उत्प्रेरक है। क्या दोस्तों? उत्प्रेरक। ये तो अपना काम कर ही रहा है, कुछ ऐसा और पदार्थ मिला दो जैसे एमओ, मॉलिब्डेनम। क्या बच्चों? मॉलिब्डेनम। अब ये क्या करेगा, इसकी सक्रियता को बढ़ा देगा, इंक्रीज कर देगा, बढ़ा देगा। तो ये क्या कहलाएगा? उत्प्रेरक वर्धक। क्या कहलाएगा दोस्तों? उत्प्रेरक वर्धक। समझ गए? तो वह पदार्थ जो किसी अभिक्रिया के, वह पदार्थ जो उत्प्रेरक के क्रियाशीलता को बढ़ा दे उसे हम उत्प्रेरक वर्धक कहते हैं। स्क्रीन पर इसकी परिभाषा नोट करके उदाहरण नोट कर सकते हैं। दोस्तों उत्प्रेरक विष के बारे में आइए जानते हैं। विष नाम तो समझ गए होंगे, विष क्या होता है दोस्तों। इसका अपोजिट वे पदार्थ जो किसी अभिक्रिया में उत्प्रेरक की सक्रियता को घटा दें, वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की सक्रियता को घटा दें उन्हें हम उत्प्रेरक विष कहते हैं। समझ गए दोस्तों? जैसे कोई अभिक्रिया थोड़ा लेट करना चाहते हैं, जैसे हमने अमोनिया बनाया, एफ ई तो उत्प्रेरक है, क्या दोस्तों? एन एच थ्री। हमने इसमें क्या किया, सी ओ और एच टू एस गैस मिला दिया, कार्बन मोनोऑक्साइड और एच टू एस गैस मिला दिया। ये क्या करेगा, इसकी सक्रियता को कम कर देगा। क्या करेगा, इसकी सक्रियता को कम कर देगा, घटा देगा। समझ गए दोस्तों? समझ गए? सी ओ और एच टू ओ मिला दिया, इसकी सक्रियता को कम कर देगा, घटा देगा, तो यह उत्प्रेरक विष कहलाएगा दोस्तों। समझ गए? इसकी परिभाषा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे हम कुछ आपको और परिभाषा बताने जा रहे हैं। उत्प्रेरक की विशेषताएं। उत्प्रेरक की विशेषताएं दोस्तों इसके स्क्रीन पर उत्प्रेरक की विशेषताएं हम बता रहे हैं, आप इसको नोट कर लीजिएगा। जैसे पहला विशेषता, उत्प्रेरक किसी अभिक्रिया को प्रारंभिक नहीं करते हैं। पहला क्या दोस्तों, उत्प्रेरक किसी अभिक्रिया को प्रारंभिक नहीं करते हैं।
और उत्प्रेरक सूक्ष्म, उत्प्रेरक की सूक्ष्म मात्रा ही अभिक्रिया के वेग को प्रभावित कर सकती है। दूसरा पॉइंट, उत्प्रेरक की सूक्ष्म मात्रा ही अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करती है। तीसरा क्या है, उत्प्रेरक बहुत विशिष्ट होते हैं जो निश्चित क्रिया के लिए निश्चित उत्प्रेरक होता है दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट, उत्प्रेरक रासायनिक रूप से अपरिवर्तनशील होते हैं। पांचवा पॉइंट, उत्प्रेरक साम्यावस्था को भी प्रभावित नहीं करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, उत्प्रेरक एक निश्चित ताप पर अभिक्रियाशील होते हैं जिसे अनुकूलतम ताप कहते हैं दोस्तों। उत्प्रेरक किसी रासायनिक अभिक्रिया में कुल उत्सर्जित और अवशोषित ऊष्मा के मान को भी प्रभावित नहीं करता है और पिसा हुआ या खुदरा उत्प्रेरक अधिक क्रियाशील होता है। दोस्तों आप इसको नोट कर सकते हैं। अब हम आपको वीडियो को रोक कर नोट कर लें, हम आपको उत्प्रेरक की सिद्धांत सिखाने जा रहे हैं। बेटा उत्प्रेरक के सिद्धांत, उत्प्रेरक का सिद्धांत। दोस्तों उत्प्रेरक के दो सिद्धांत होते हैं, उत्प्रेरक के दो सिद्धांत। पहला माध्यमिक यौगिक सिद्धांत। पहला दोस्तों क्या है, माध्यमिक यौगिक सिद्धांत। माध्यमिक यौगिक सिद्धांत, ठीक दोस्तों। दूसरा है आधुनिक अधिशोषण सिद्धांत। आधुनिक अधिशोषण सिद्धांत, आधुनिक अधिशोषण सिद्धांत। दोस्तों आइए पहले माध्यमिक यौगिक के बारे में जानते हैं। इसकी परिभाषा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और हम बोल भी दे रहे हैं, उदाहरण समझा दे रहे हैं। चलिए इसकी परिभाषा आप देखिए तब तक। इस सिद्धांत के अनुसार उत्प्रेरक पहले अभिकारक के साथ क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बनाता है, फिर बना हुआ माध्यमिक यौगिक दूसरे अभिकारक के साथ क्रिया करके उत्पाद बना लेता है और उत्प्रेरक को मुक्त कर देता है। दोस्तों उदाहरण देखिए, जैसे दोस्तों मेरे पास एक अभिक्रिया है, ए और बी ये अभिक्रिया करते हैं, सी उत्प्रेरक है दोस्तों, क्या है, उत्प्रेरक है ये, इसने ए बी बनाया है। मेरी पहले बात समझिएगा, ये पहला अभिकारक दूसरा अभिकारक, इसे हम लिख सकते हैं पहला अभिकारक, यह है दूसरा अभिकारक। दोस्तों हम आपको बताते हैं क्रियाविधि इसकी कैसे लिखेंगे हम। क्रियाविधि, उत्प्रेरक पहले अभिकारक के साथ, उत्प्रेरक पहले अभिकारक के साथ क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बनाता है।
प्रेरक उत्प्रेरक पहले अभिकारक के साथ क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बनाता है, फिर बना हुआ माध्यमिक यौगिक, ये पहला अभिकारक है, क्या है ये? पहला अभिकारक, ये उत्प्रेरक दोस्तों। पहले उत्प्रेरक पहले अभिकारक के साथ क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बनाता है, फिर बना हुआ माध्यमिक यौगिक दोस्तों दूसरे अभिकारक के साथ क्रिया करता है और सी को अलग कर देता है और उत्पाद बना लेता है। दोस्तों ये उत्पाद है, देखिए उत्पाद बना था, ये क्या दोस्तों? उत्पाद, प्रोडक्ट बोले तो इंग्लिश में प्रोडक्ट। दोस्तों बना हुआ माध्यमिक यौगिक दूसरे अभिकारक दूसरे अभिकारक के साथ क्रिया करके उत्पाद बना लेता है। क्या बना लेता है दोस्तों? उत्पाद, और उत्प्रेरक को मुक्त कर देता है, उत्प्रेरक अलग हो जाता है दोस्तों। तो समझ गए होंगे आप किसकी परिभाषा कैसे लिखेंगे। उत्प्रेरक पहले अभिकारक के साथ क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बनाता है, फिर बना हुआ माध्यमिक यौगिक दूसरे अभिकारक के साथ क्रिया करके उत्पाद बना लेता है और उत्प्रेरक को मुक्त कर देता है। बस इतनी सी परिभाषा है, समझ गए होंगे आप। चलिए कुछ और देखते हैं दोस्तों। अब हम सीखते हैं दूसरी अभिप्राय। दोस्तों इसमें कुछ पॉइंट दिया है जो आपके स्क्रीन पर हम डिफिनेशन को शो कर दे रहे हैं, बोलेंगे नहीं, नोट नहीं कर पाएंगे, हम लिखेंगे टाइम लगेगा, इससे अच्छे हम फोटो कॉपी यहाँ पर लगा देते हैं, आप लोग इसको नोट कर लीजिए। जैसे देखिए सर्वप्रथम अभिक्रिया, इसके कुछ पॉइंट बता रहे हैं, आधुनिक अधिशोषण के कुछ पॉइंट है, उस पॉइंट को आप याद कर लीजिएगा, आधुनिक अधिशोषण सिद्धांत के बारे में आप जान जाएंगे। पहला पॉइंट क्या है, सर्वप्रथम अभिकारक अणु उत्प्रेरक की सतह पर अधिशोषित हो जाते हैं, मतलब उनकी सतह पर चिपक जाते हैं। दूसरा पॉइंट, अभिकारक के अणु उत्प्रेरक की सतह पर उपस्थित मुक्त संयोजकताओं के साथ अस्थायी संयोग करते हैं। दोस्तों मुक्त संयोजकताओं के साथ अस्थायी संयोग मतलब वह जो संयोग करते हैं, जो मिलते हैं वो हमेशा के लिए नहीं मिलते हैं, कुछ देर बाद अलग हो जाते हैं। तीसरा पॉइंट, अस्थायी संयोग करके संकरित यौगिक बनाते हैं। तो और दोस्तों तीसरे पॉइंट में क्या लिखेंगे, जो संकरित यौगिक होते हैं वो अपघटित होते हैं, टूटकर, वह टूटकर उत्पाद बना लेते हैं और उत्प्रेरक को अलग कर लेते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट, किसी ठोस उत्प्रेरक की सतह पर किसी ठोस उत्प्रेरक की सतह पर समान रूप से सक्रिय नहीं होते हैं। सतह पर अभिक्रिया कुछ निश्चित केंद्रों पर अधिक होती हैं जिन्हें हम सक्रिय केंद्र कहते हैं। दोस्तों ये सक्रिय केंद्र क्या होते हैं? सक्रिय केंद्र उत्प्रेरक के कोनों, दरारों और परिसीमाओं में उपस्थित होते हैं, क्योंकि इन स्थानों पर मुक्त संयोजकता अधिक होती है दोस्तों।
वर्धक मिलाने पर उत्प्रेरक की सक्रियता बढ़ जाती है क्योंकि वर्धक उत्प्रेरक की सक्रिय केंद्रों की संख्या को बढ़ा देता है। ठीक दोस्तों, आगे विष की उपस्थिति में उत्प्रेरक की सक्रियता घट जाती है क्योंकि विष सक्रिय केंद्रों की संख्या को घटा देती है। दोस्तों ये पॉइंट आप याद कर लीजिएगा कि पिसा हुआ या खुदरा हुआ उत्प्रेरक अधिक क्रियाशील है। आप स्क्रीन पर देखकर नोट कर लें। बारीक पिसे या खुदरे उत्प्रेरक की सतह पर सक्रिय केंद्रों की संख्या अधिक होती है, अर्थात मुक्त संयोजकताओं की संख्या भी अधिक होती है, इसलिए अभिकारक अणु का अधिशोषण उत्प्रेरक की सतह पर अधिक होगा और उत्प्रेरक अधिक सक्रिय सक्रिय होता है। नोट कर लीजिए दोस्तों। दोस्तों अब आगे हम कुछ नए जानकारी की ओर बढ़ते हैं। जो दोस्तों एंजाइम उत्प्रेरक क्या होता है, आइए हम एंजाइम उत्प्रेरक के बारे में जानते हैं। एंजाइम उत्प्रेरक दोस्तों, एंजाइम उत्प्रेरक क्या होता है? वे अपक्रियाएं जो एंजाइमों द्वारा प्रेरित होती हैं उन्हें हम एंजाइम उत्प्रेरक कहते हैं। एंजाइम उत्प्रेरक कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? ये जीव जंतुओं की कोशिकाओं में पाए जाते हैं, पेड़ पौधों में पाए जाते हैं। ठीक दोस्तों, आइए इनके कुछ उदाहरण देखते हैं। और एंजाइम उत्प्रेरक की परिभाषा अगर आप लिखना चाहते हैं आपके स्क्रीन पर है, देख लीजिए। एंजाइम जटिल नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक होते हैं जो प्रोटोनियम पदार्थ होते हैं या पेड़ पौधे और जीव जंतुओं की जीवित कोशिकाओं में पाए जाते हैं। इनके उदाहरण देखते हैं दोस्तों। एंजाइम प्रेरक दोस्तों इनका एक हम उदाहरण आपको देने जा रहे हैं, जैसे सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। दोस्तों इसका नाम क्या है? शर्करा। शर्करा बोले तो शक्कर, चीनी बोले तो चीनी का फार्मूला है। इसमें हम एच टू ओ मिला दिया, अब इसमें Catalysis में माल्टेस मिला दिया। क्या मिला दिया दोस्तों? माल्टेस। अब इसने क्या बना दिया? अब ये टू सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स बनाएगा। बारह छः दूनी बारह, बाईस दो चौबीस, बारह दो बारह चौबीस, बारह मतलब बारह दूनी चौबीस, बारह छः दूनी बारह, बराबर बेटा ये ग्लूकोज है। तो बेटा ये क्या कराएगा? एंजाइम उत्प्रेरक।
ठीक दोस्तों, और अब हम जानेंगे एंजाइम की कुछ विशेषताएं। आपके स्क्रीन पर है, आप वीडियो को रोक कर ये एंजाइम की विशेषता देख सकते हैं। पहला, एंजाइम जटिल नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक होते हैं। एंजाइम बहुत विशिष्ट होते हैं, निश्चित क्रिया के लिए निश्चित एंजाइम होते हैं। एंजाइम एक निश्चित ताप पर अधिक क्रियाशील होते हैं। एंजाइम जिसे एंजाइम का अनुकूलतम ताप कहते हैं, जो सामान्य 25 डिग्री से 35 डिग्री सेल्सियस होता है। एंजाइम वायु की उपस्थिति में अधिक कार्य करते हैं। एंजाइम पराबैंगनी किरणों की उपस्थिति में एंजाइम की सक्रियता, मतलब इनकी सक्रियता नष्ट हो जाती है बच्चों। एंजाइम 8 से 10 परसेंट के विलयन में अधिक काम करते हैं। एंजाइम एक निश्चित पीएच पर अधिक सक्रिय होते हैं, जिसे एंजाइम का अनुकूलतम पीएच कहते हैं दोस्तों, इस, जिसका मान 5 से 60 पीएच होता है। वे कार्बनिक पदार्थ जो एंजाइम की सक्रियता को घटा देते हैं उन्हें हम कोएंजाइम कहते हैं, जैसे विटामिन। दोस्तों वे पदार्थ जो एंजाइम की क्रियाशीलता को घटा देते हैं उन्हें हम विष कहते हैं। जैसे आपके स्क्रीन पर नोट है, आप इसको वीडियो को रोककर आराम से नोट कर सकते हैं। दोस्तों हमने एंजाइम के बारे में बता दिया, आज ये पार्ट कंप्लीट हो गया, आप इसको अच्छे से पढ़िएगा। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। धन्यवाद। चलिए।